भारतिये सेना की इस तस्वीर ने बड़ा खेल कर दिया है इस तस्वीर में अचानक कुछ ऐसा दिखा है जिसकी उमीद ना तो चीन को थी और ना ही पाकिस्तान को ये तस्वीर भारतिये नौसेना के आईनेस तलवार युद्ध पोत से आई है दरसल योग दिवस के मौके पर भारतिये नौसेना के युद्ध पोत आईनेस तलवार पर नौसेनिक योग कर रहे थे सब कुछ सही चल रहा था कुछ नौसेनिक नीचे योग कर रहे थे तो कुछ उपर प्लैटफॉर्म पर इसी भी चचानक सब की नजर इस मॉडियूल पर गई ध्यान दिया गया तो पता चला कि INS तलवार को अपग्रेड कर दिया गया है इसमें ब्रमहोस मिसाइल लॉंच करने वाले युनिवर्सल वर्टिकल लॉंचर मॉडियूल को लगा दिया गया है आपको बता दे कि ये लॉंचिंग मॉडियूल एक वर्ल्ड क्लास टेकनॉलोजी है जो कुछ ही देशों के पास है इस टेकनॉलोजी की मदद से भारत युद्धु पोतों से ब्रमहोस मिसाइल दाग सकता है आपको बता दे कि चलते हुए युद्धु पोत से ब्रमहोस मिसाइल दागना आसान काम नहीं है लेकिन इस मॉडियूल की वजह से ये काम बेहद ही आसान हो जाता है युनिवर्सल वर्टिकल लॉंचर मॉडियूल की मदद से ब्रमहोस मिसाइल को वर्टिकल और इंकलाइंड पोजीशन यानि बिल्कुल सीधी और थोड़ी सी जुकी हुई पोजीशन से फायर किया जा सकता है भारत ने अब यही मॉडियूल आइनेस तलवार पर लगा दिया है आइनेस तलवार पर लगे इस मॉडियूल की मदद से अब दो से धाई सेकिंड के गैप में कई बार ब्रमहोस मिसाइल को दगा जा सकता है दुश्मन के जंगी जहाजों को सोचने का समय तक नहीं मिलेगा लेकिन भारत का ये युद्ध पोत ताबड तोड ब्रमहोस मिसाइले दाग देगा कई एक्सपर्ट्स का मानना है कि भारत में बड़ी ही सोची समझी रणनीटी के तहट आइनस दलवार पर सैनिकों से योग करवाया ताकि दुश्मनों को भारत की इस नई ताकत के दर्शन हो जाएं ऐसे में अगर किसी दुश्मन की सांसे रुक जाती हैं तो वो योग करे और अनुलोम विलोम सीखे आपको बता दे कि भविश्य में भारत इसी क्लास के कई और युद्ध पोतों में ब्रमहोस मिसाइल को दागने वाला ये मॉड्यून लगाने जा रहा है बताया जा रहा है कि भारत अपने सभी फ्रंट लाइन युद्ध पोतों और डिस्ट्रॉयर शिप्स पर ब्रमहोस लगा रहा है ये युद्ध पोत हिंद महसागर और अरब सागर में गश्त लगाते रहेंगे चीन और पाकिस्तान के जंगी जहाजों को करारा जवाब देंगे ब्रमहोस मिसाइल भारत का प्राइम स्ट्राइक वेपन बन गया है यानि हमला होगा तो ब्रमहोस से होगा किसी छोटी मोटी मिसाइल से नहीं भारत युध पोतों के अलावा सुखोई लड़ाकू विमानों में भी ब्रमहोस मिसाइल लगा चुका है जमीन से तो पहले ही ब्रमहोस मिसाइल दागी जाती रही है आपको याद होगा कि रास्ता भटकने वाली ब्रम्होस मिसाइल जमीन के रास्ते ही पाकिस्तान में घुसी थी